मैडम के एक viralvideo ने जो छोटा सा है, मतलब दो तीन मिनट का video है, पूरी तरह से तहलका मचा दिया और लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि मैडम जो है प्रेग्नेंट है, मैडम प्रेग्नेंट है। और इसकी सच्चाई जानने के लिए ढेरों video और ये सब बनने लगे। चलिए आज इसकी तह तक जाते हैं और पता लगाते हैं कि एक्चुअल में क्या है और ये क्यों करके ये सब चीज़ें वायरल हुई और इसका मतलब क्या है। aaj ki charchaa में आपका स्वागत है। जनाब दिखला जा शो चल रहा है इस टाइम में और इस बार जो है वो जो शो है उसके अंदर फैमिली वीक मनाया जा रहा है। फैमिली वीक मतलब कि वहाँ पर सारे फैमिली के लोग आ रहे हैं, जो भी कंटेस्टेंट है उनके। तो यहाँ पर भी जो है जनाब के तरफ से मैडम गई हैं और एज़ यूजुअल जो है बच्चा गया है। तो बेसिकली देखा जाता है जनाब की बस यही फैमिली रह गई है और जो बाकी जो फैमिली है ना वो एक तो एक दोस्त के नाम पे यहाँ पे जो प्रस्तुत हो चुकी है, अपेयर हो चुकी है, यानी कि डब्बा की बात कर रहे हैं हम। और इसके साथ में ये भी पता लगता है कि उनका इसका मतलब कोई दोस्त नहीं है इसके अलावा। और अब यहाँ पे जो फैमिली वीक आया है, इस फैमिली वीक में ओनली जो है मैडम आई हैं, अपने बच्चे को लेकर आई हैं। बच्चे यानी कि एक स्वीट सी छोटी सी इनकी फैमिली है, बाकी इसके अलावा इनकी फैमिली में और कोई नहीं है। वो जो घर पे दो दो बच्चे हैं और उसके अलावा अम्मी हैं और इनके पापा हैं। एटलीस्ट अम्मी तो वहाँ पे जा सकती हैं ना, जब उनको छोटे बड़ों का सलाम करने के लिए बार बार उकसाया जाता है और ज़बरदस्ती उनसे सलाम कराया जाता है। और वो एक कंटेंट है इनके ब्लॉगिंग का और उससे अच्छा खासा कंटेंट आता है। लोग जो है कुछ लोग उनको बहुत ज़्यादा पसंद भी करते हैं। इवन देन जो है उनको बहुत सारे गिफ्ट भी आते हैं डब्बा के व्यूवर्स की तरफ से और डब्बा के जो और जो प्रोफेशनल लोग हैं उनकी तरफ से आते हैं। लेकिन मजाल है जो ये जो है हिल जाएं अपने उससे। इनका जो फाइव बी एच के में जो लोग रहते हैं बस वो एक अलग दुनिया है और बाकी दुनिया एकदम से अलग है। तो चलिए बात करते हैं उसी टॉपिक पे जिससे कि हमने शुरू किया था। तो फैमिली वीक में जो है मैडम गई हैं, अपने बच्चे को लेकर गई हैं। जैसा कि अक्सर होता है वहाँ पर पापाराज़ी जो है वहाँ पर हैं वहाँ पर, और वो सबकी जो फ़ोटोग्राफ्स लेते रहते हैं और उनसे बाइट लेने के लिए कोशिश करते रहते हैं। इवन देन जितने कंटेस्टेंट हैं, इवन और जजेस हैं, उन सब का लेते हैं। तो और फिर यहाँ पर तो वैसे भी विशेष तरीके से ये तो बुलाने में भी माहिर है कि भाई हाँ हम आ रहे हैं तो हमारा लीजिएगा, ये करेगा वो करिएगा। और इस वाली जो बाइट आपने ली है ना, इसमें से बच्चे के रोने की काट दीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें प्री प्लान करके ये तो चलते हैं। तो इनके लिए तो ख़ास तौर से ये एक इवेंट का एक विषय आ जाता है और जिससे कि इनको और ज़्यादा फेमस होने का या फिर कहिए लाइमलाइट में आने का मौका मिलता है। वैसे भी देख लीजिए जनाब दिखला जा के जितने भी video वायरल होते हैं या फिर वो आते हैं सोशल मीडिया पे, उसमें सबसे ज़्यादा जो है इनके ही आते हैं। हालांकि दूसरे कंटेस्टेंट के या जजेस के भी थोड़े आते हैं, लेकिन इनके कुछ ज़्यादा आते हैं। वहाँ पर जो है मैडम जो है जनाब के साथ में गई हैं और वहाँ रुकी हैं जब तक कि जनाब ना आ जाएँ और जनाब उनके साथ ना हो जाएँ। तो वहाँ पर जो है जो अपने शॉर्ट्स दे रही हैं उसमें इस बार जो उन्होंने ड्रेस पहनी है ना, कमाल की ड्रेस पहनी है।
वो रेड कलर की एक ड्रेस पहनी है जो गोटा पत्ती से भरी हुई है, क्योंकि गोटा पत्ती का तो मैडम को कुछ ज़्यादा ही क्रेज़ है। और जब आज का विशेष ओकेशन है और वोट मांग रहे हैं, बार बार वोट मांग रहे हैं, तो एक तो जो ड्रेस सेलेक्ट करनी थी ना, वो मुस्लिम ड्रेस सेलेक्ट करनी थी, दुपट्टा ये सब वो वाली ड्रेस सेलेक्ट करनी थी, तो इसलिए एक तो ये ड्रेस सेलेक्ट की गई। दूसरा उसके बाद में यहाँ पर ऐसा शो करने की कोशिश की गया जैसे कि वो प्रेग्नेंट हो। मेरे वर्ड्स पर ध्यान दीजिए, शो करने की कोशिश की गई, तो यही अपने आप में बहुत कुछ कहता है। तो इन्होंने जो ड्रेस पहनी है उसमें उनका जो बेबी बम्प है वो कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है कि वाकई में जैसे ये बेबी बम्प हो। और उसके बाद में उसके ऊपर जो दुपट्टा है उनका, वो उन्होंने ऐसा ड्रेप किया है कि वो ऐसा लगता है कि जैसे जानबूझ के वो वाला एरिया कवर करने की कोशिश की गई है। और बार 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 उस पर हाथ रखना, मतलब जैसे ओ बेबी है, कहीं कुछ हो ना जाए और बड़ा ठीक से चलना है, बड़ा ठीक से करना है, ऐसा इवेंट उन्होंने यहाँ पे देने की कोशिश की है। आफ्टर ऑल मैडम जो है ना एक एक्टर भी हैं और एक अच्छी एक्टर रही हैं, और जो उनका सबसे मशहूर सीरियल था उसमें भी उन्होंने pregnancy वाला पीरियड एंजॉय किया था। यहाँ पर मैडम जो है बिल्कुल अपनी ड्रेस सेंस से और उसके बाद में चलने के स्टाइल से, इवन देन पहने हुए स्लीपर से, इन सबसे ये दिखाने की कोशिश कर रही हैं कि वो आफ्टर ऑल प्रेग्नेंट हैं। तो बस एक हवा में घूम गया तो वो चारों तरफ चलना शुरू हो गया कि मैडम प्रेग्नेंट है, मैडम प्रेग्नेंट है। और अगर देखा जाए तो उसके बाद में इतने सारे कमेंट्स वहाँ पे आने शुरू हो गए, कुछ अच्छे कुछ बुरे, और जो भी कमेंट थे लेकिन वो कोशिश उनकी यही थी, यही इस चीज़ को निशाना बनाने की कि किस तरह से मैडम जो है आठ महीने के बेबी के साथ में जो है अगेन प्रेग्नेंट हो गई हैं। किसी ने तो मजाक उड़ाने की कोशिश भी करी कि जनाब तो अपनी अपनी चीज़ों के साथ में बिज़ी हैं सेट पर, तो इतना टाइम कहाँ है, वो इतना थक कर आते हैं, वैसे भी हाफ जाते हैं, तो ऐसे में कहाँ टाइम है। तो कुल मिला के ये है कि सब तरह की बातें चल रही हैं, कुछ अच्छी और कुछ बुरी। तो इसलिए उन बातों को तो हम यहाँ जिक्र नहीं करना चाहते क्योंकि उनमें काफ़ी हद तक सच्चाई नहीं है और वो अपना अपना स्पेकुलेशन के साथ में कुछ भी आरोप लगा देते हैं या कुछ भी कह देते हैं। ये सारी बात हम क्यों कह रहे हैं कि ये शो ऑफ है। शो ऑफ इसलिए कह रहे हैं कि अगर आप पिछले दो तीन व्लॉग देखें, हम बात नहीं कर रहे एक महीना दो महीना या तीन महीने पहले की, क्योंकि तब जो है अगर प्रेग्नेंट लेडी होती है तो उसकी कंडीशन कुछ और होती है। लेकिन इनकी कंडीशन की बात करें तो अभी-अभी इन्होंने एक लाइव सेशन किया था जिसमें ये वोट मांगने के लिए आए थे। वहाँ पर मैडम स्ट्रॉलर को लेकर, बच्चे को लेकर इतना तेज़ तेज़ भाग रही थी इधर से उधर इधर से उधर कि बस पूछिए मत ना। तो ऐसा जो है शोर मचाना, ऐसी हरकतें करना, उछलना कूदना, ये सब चीज़ें जो है ना वो नहीं करता है जो pregnancy में होता है। और वहाँ पर भी आप देख सकते हैं, हालांकि पूरा पोज उनका प्रॉपरली दिखाई नहीं दे रहा। उसके बाद में अच्छा हम कुछ फ़ोटोग्राफ्स वगैरह भी लगा रहे हैं, तो आप इन फ़ोटोग्राफ्स पे ध्यान देकर भी आप समझ सकते हैं कि हम जो कह रहे हैं वो सच है या नहीं है। इससे पहले एक व्लॉग आया था मैडम का जिसमें कि वो मॉल में गई थी अपनी मम्मी के साथ में। अगेन वहाँ स्ट्रॉलर के साथ में वो चल रही हैं, धीरे धीरे चल रही हैं। वो बिल्कुल शॉर्ट, एकदम लॉन्ग शॉट है, उससे भी दिखाई देता है कि क्या है। अच्छा, तीसरी बात हम जो बात करने जा रहे हैं वो ये है कि ये मैडम है एक्ट्रेस, तो एक्ट्रेस होने की वजह से हर चीज़ अपनी उसी तरीके से प्लान करती हैं। जिस तरीके से इनकी जो स्किन है अब उतनी ज़्यादा ग्लो नहीं करती, इनके आईज़ के पास में चारों तरफ जो है ब्लैक सर्कल्स हैं और स्किन जो है उतनी ज़्यादा जैसे हमने कहा ग्लो नहीं करती है, और साथ साथ बॉडी भी जो है ना थोड़ी सी बल्जी होती जा रही है। सेकेंडली जो फेस है वो भी थोड़ा भारी हो गया है, और ये सारा इसलिए है कि pregnancy के बाद में, सॉरी डिलीवरी के बाद में इन्होंने कुछ भी एक्टिविटी अडॉप्ट नहीं करी है। पहले जैसे कहती थी ना pregnancy के टाइम पे, मैं जिम जा रही हूँ, मैं वॉक कर रही हूँ, मैं ये कर रही हूँ, अब आप देखेंगे कोई भी चीज़, कोई भी एक्टिविटी वो अडॉप्ट नहीं कर रही हैं। सेकेंडली अगर करती है ना डेफिनेटली वो थोड़ा बहुत तो दिखाती हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं कर रही है। एक घर के अंदर दिखाने के लिए एक ट्रेडमिल भी आ गया है, लेकिन वो ट्रेडमिल जो है आपने देखा होगा जिस तरह से बंधा हुआ है वो बंधा हुआ ही दिखाई देता है, क्योंकि अगर वो होता तो डेफिनेटली जो है बॉडी के अंदर चेंजेस आते। वैसे तो देखा जाए तो सीज़र होने के बाद में नॉर्मली पेट जो है थोड़ा सा बाहर निकल आता है कुछ लेडीज़ का, लेकिन ऐसा नहीं होता कि सबके साथ में होता है। और फिर ये तो एक्ट्रेस हैं, ये तो सब चीज़ों का ध्यान रखती हैं और पता नहीं टोन बॉडी करने के लिए और कोई ये सब चीज़ें करने के लिए कितनी सारा ज्ञान देती हैं, ऐसे हो जाता है, वैसे हो जाता है, बालों में ये हो जाता है आफ्टर डिलीवरी और ये चीज़ें हो जाती हैं, स्किन में ऐसा हो जाता है। इतना सारा ज्ञान देने वाली जो मैडम हैं वो ये सब चीज़ें तो बहुत अच्छी तरह से जानती हैं, लेकिन उन्होंने किया कुछ नहीं है, क्योंकि जो दूसरा नाम हमने जो रखा है वो रखा है आलसी मैडम। तो आलसी मैडम आज की डेट में कोई भी चीज़ ऐसी नहीं करती हैं। और इसके बाद में और कुछ प्रूफ चाहिए तो वो ये है कि इनका जो खाना पीना है, अभी देखिए ना, अभी अभी ये जो उन्होंने बनाया था, मटन बनाया था, और उसमें कढ़ाई में, मतलब सॉरी बर्तन के अंदर करछी डाल के ये बता रही हैं कि कितना ऑयल है इसके अंदर। तो वो देख रहे हैं आप कितना ज़्यादा ऑयल दिखाई देता है। और इससे पहले भी जितनी भी चीज़ें बनाती हैं वो हैवी ऑयल वाली बनाती हैं। सेकेंडली मटन, चिकन ये सब चीज़ें बनती हैं और इसमें सारों में बहुत ज़्यादा तेलम तेल करती हैं। तो कुल मिला के ये है कि हेल्थ तो गई साइड में, पहले स्वाद आना चाहिए और उससे भी ज़्यादा पहले जो सेट है, सेट पे अच्छी अच्छी डिश बन के जानी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें, ये सब चीज़ें दिखाती हैं कि किस तरह से फैटनेस जो है वो इजीली ग्रिप कर जाएगी, और ख़ास तौर से सीज़र के बाद में तो बहुत तेज़ी से करती है अगर आप ध्यान नहीं दे रहे हैं अपने खाने पीने में। इवन देन ये पंजीरी और इन सब की बात करती हैं। डॉक्टर्स तो नॉर्मली जो घी है ये सब के लिए बंद कर देते हैं कि कुछ टाइम के लिए ये सब चीज़ें नहीं लेना, नहीं तो आपके पास में फैटनेस जो है बढ़ जाएगी। एक्चुअली क्या है, ये लोग अटेंशन सीकर हैं, यानी कि ये चाहते हैं कि इनको अटेंशन मिले और ये लाइमलाइट में बने रहें, इसके लिए कुछ भी करते हैं, कुछ भी करते हैं। इससे पहले भी देखा होगा, ये जानबूझ के एक भ्रम फैलाएंगे और फिर आके video बताएंगे, बना के वो ये कहेंगे नहीं सच ये है।
आप सब लोग जो सोच रहे थे वो तो हमने आपको सोचने के लिए मजबूर किया, लेकिन सच ये है, सच वो नहीं है जो आप देख रहे थे। कुछ दिन पहले डब्बा की भी यही न्यूज़ शुरू हो गई थी कि वो प्रेग्नेंट है प्रेग्नेंट है, लेकिन वो भी न्यूज़ पूरी तरह से गलत थी। तो मैडम जो है ना अटेंशन सीकर के लिए ये सब चीज़ें करती रहती हैं, ड्रामा करती रहती हैं, और ये कुछ भी नहीं है, ये इसका अनहेल्दी लाइफ स्टाइल है, अनहेल्दी फूड है जो डेली बेसिस पे लेती हैं, और उसके साथ में जो आलसी हो चुकी हैं ये वो है, क्योंकि ये कुछ काम और ये सब चीज़ें तो नहीं कर रही हैं, तो उसी की वजह से इनका ये हाल है। और जिसको इन्होंने इस तरह से छुपाने की कोशिश करी, जो छुपाने की कोशिश करी वो इसलिए छुपाने की कोशिश करी क्योंकि वो जाना चाहती हैं वो शो के अंदर, तो वो अब दिखाई देता है तो बुरा दिखाई देता है। जबकि इनके अपने जो व्लॉग्स होते हैं ना, अगर आप देखेंगे तो सिर्फ बैठ के बनाती हैं या अपर पोर्शन जो बॉडी का होता है सिर्फ वो दिखाई देता है, जैसे कुकिंग करना, ये करना। अदरवाइज़ आपको फुल पोज में ये बहुत कम दिखाई देंगी मैडम। आलसी है ना, एक जगह बैठ के ही सारा व्लॉग बना देती हैं और उसमें फ्लैशबैक में एक एक करके एक एक करके दिला देती हैं कि उस दिन हमने ये किया था, थोड़ा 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 थोड़ा, कहते हैं ना, थोड़ा थोड़ा शूट किया था इन्होंने, थोड़ा थोड़ा शूट किया था, वो थोड़ा थोड़ा जो है ना वो सब बीच बीच में लगा के वहाँ बैठ के पूरी स्टोरी बना के और सुना के और चली जाती हैं। तो ये होता है इनका व्लॉगिंग। तो ड्रामा, हिपोक्रेसी, ये सब चीज़ें तो इनके अंदर भरी हुई हैं, कूट कूट के भरी हुई हैं। तो यही था हमारा कहना। ये पॉडकास्ट आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए, और प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए जैसा कि आपको को व्यू है इसके पॉडकास्ट के बारे में, या आप कोई अपना और व्यू देना चाहते हैं तो प्लीज़ ज़रूर दीजिएगा। एंड में थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया।